हेलो लर्नर, आज के इस वीडियो में आप जैसा कि आपने थंबनेल पढ़ा, क्या अपन notepad को अपन browser में ओपन कर सकते हैं क्या? बिल्कुल आप कर सकते हो। बस एक कोड है, मात्र एक लाइन का कोड, एक लाइन का कोड आप लिखोगे अपने browser के अंदर और देखोगे कि आपका notepad वहां पर ओपन हो जाएगा। बिल्कुल ये माइक्रोसॉफ्ट का notepad नहीं होने वाला है, ये जो notepad होगा ये आपका online browser वाला notepad होगा और आप देखोगे किस तरह से किस तरह से ये वर्क करता है। और मैं बताऊंगा कि आप किस तरह से सेव भी कर सकते हो data को, हालांकि इसका थोड़ा सा मेथड अलग होता है लेकिन आपको मैं बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना, अगर आपको जैसे आप इमरजेंसी में हो या फिर आप बिजी हो, notepad ओपन नहीं करना चाहते, या फिर आपको इमरजेंसी में कुछ लिखने हो, प्रैक्टिस करने हो, एक notepad पे क्या काम होता है बेसिकली अपना प्रैक्टिस करते हैं। प्रैक्टिस मतलब आप टाइपिंग स्पीड या ये सब चीज़ें जब करना हो आपको, तो आप फ़ोन में भी ओपन कर सकते हो और laptop में भी ओपन कर सकते हो। और ओपन करने का तरीका क्या है, बस आपको एक लाइन का कोड लिखना है एंड that code is, आप अपने browser में जाओ और वहां पर टाइप करो data स्लैश टेक्स्ट। यहाँ पर देखो पहले से ही आ रहा है क्योंकि मैंने ये कर रखा है, लेकिन आपको करना क्या है, data स्लैश टेक्स्ट लगाना है, उसका स्लैश लगाना है, फिर आपको लिखना है H T M L, H T M L, फिर कोमा लगाना है आपको। और ये कोड आप याद कर लो, हो सके तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। और फिर स्पेस लगाओ और ये एक ये लगाओ, फिर html और स्लैश, उसके बाद फिर आप लिखो contenteditable, ठीक है, और उसको क्लोज कर दो। और ये आपको पता है ना ये कितना ज़्यादा वो यूजफुल होता है कोडिंग में। तो बस इतना कोड लिखना है, मात्र एक लाइन का data, फिर आप एक कोलन लगाओ, टेक्स्ट लिखो, slash H T M L, comma लगाओ, फिर ये ओपन करो, फिर H T M L contenteditable, ठीक है, और बस अब एंटर प्रेस करो। देखो ये आपका notepad खुल गया ओपन browser पर, ठीक है। अब ये browser पर है, आप यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हो, hello world, how are you, मतलब आप चाहे तो कॉपी पेस्ट, कॉपी पेस्ट कुछ भी कर सकते हो। देखो कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, चाहे तो पूरा कॉपी कर लो, फिर पूरा को पेस्ट कर दो, पूरा को पेस्ट कर दो, चाहे पूरा जो भी मतलब notepad का काम होता है आप इस पे कर सकते हो, ठीक है। अब रही बात, आप सोचोगे सेव कैसे कर सकते हैं, इस पे देखो अंडो भी हो रहा है, कंट्रोल जेड करोगे तो अंडो भी हो जाएगा और डीडो भी हो जाएगा, ठीक है। आप सोच रहे होंगे सेव कैसे करेंगे, तो देखो यार ये online browser पे काम करता है ना, तो सेव करने का जेन्युइन कोई तरीका होता तो नहीं है, लेकिन आप यहाँ पे जैसे इसको कुछ भी चेंज कर सकते हो, कहीं भी कुछ लिख सकते हो, कहीं भी कुछ भी एडिट कर सकते हो। इमरजेंसी में हो आप मोबाइल से, फोन से कर सकते हो, ठीक है। कैसे पता करोगे, आप इसको इंस्पेक्ट करके चेक कर सकते हो कि फ़ोन के लिए देखो छोटा बड़ा ये हो रहा है या नहीं, ठीक है। देखो ये फ़ोन के लिए भी इस तरह से वर्क करेगा, बहुत अच्छा खासा ये कोड है, मात्र एक लाइन का कोड, ये आप याद रख सकते हो। इमरजेंसी में आप टाइप करोगे धर्र से खोल लोगे, ठीक है। और जब इसको सेव करना हो ना तो बाय डिफॉल्ट आप इसको html पेज में सेव कर लो, कंट्रोल एस दबाओ और इसको कहीं ना कहीं आप html में सेव कर लो, ठीक है। मान लो मैं डेस्कटॉप पे कर रहा हूँ और ये data यूआरएल समथिंग करके बाय डिफॉल्ट एक नाम दे रहा है और कर लो। मैंने किया, यहाँ पे देखो ये आ गया ना, फिर देखो मैंने इसको ओपन किया, ये देखो अब हमारा खुद का एक html पेज है जिसपे ये सब चीज़ें लिखी हुई है। आप अपना ओपन बना सकते हो। और ये अगर आपको देखना है तो ये देखो अगर मैं इसे कोड में ओपन करके बताऊं तो इसमें क्या कोड आती है वो भी तो आपको देखना जरूरी है। तो देखो ये वाला था और इसके अंदर आप देख सकते हो ये हेड मेटा data जो भी है इनका, और देखो किस तरह से जो भी आपने लिखा था अभी, और डिव, डिव टैग में ये सबको एक साथ डाल दिया, मतलब कितना ईजी है ये, ठीक है। और जब इसको ओपन करोगे ये यहीं से डायरेक्ट आपका ओपन हो जाएगा। और फिर यहाँ ही नहीं, ये भी एडिटेबल है, इसमें भी सेव कर सकते हो। देखो इसमें भी किया आपने और फिर से इसको कंट्रोल एस आप दबा दोगे फिर यहाँ पे, लेकिन इसको यहाँ पे ओवरराइड करना पड़ेगा, ठीक है। आपने कर दिया तो देखो अब फिर से ओपन करो तो ये देखो जो आपने एडिट किया था वो है। तो यार कितना शानदार है ना। आपको notepad अगर नहीं ओपन करना है फ़ोन से या फिर अपने laptop से, अपने browser को खोलो, क्रोम या जो भी browser आप इस्तेमाल करते हो, और बस यहाँ पे एक लाइन का कोड आपको ये पेस्ट करना है, ठीक है। बस ये हो सके तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप वहाँ से जाके एक बार देख लो। ओके, तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं किसी और वीडियो में। Have a good day, see you, bye bye.